ਅੱਜ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਤੌਰ ਤੇ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਔਨਲਾਇਨ ਸਿੱਖਣ ਨਾਲੋਂ ਵਧੇਰੇ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੁਝ ਅਜਿਹੇ ਮੁੱਦੇ ਵੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਚਰਚਾ ਹੋਣੀ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹ ਮੂਲ ਵਾਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮੁੱਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਦੇ ਪਾਠਕ੍ਰਮ ਵਿੱਚ ਬਦਲਾਅ ਬਾਰੇ। ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਜਾਗ੍ਰਿਤੀ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ।
हिंदू प्रणाली में बच्चों को विद्या प्रदान किया जाता है और वेस्टर्न सिविलाइजेशन के स्कूल सिस्टम में बच्चों को शिक्षा प्रदान किया जाता है और इसमें अंतर है। शिक्षा ज़रूरी है। शिक्षा के माध्यम से बच्चों को वो स्किल्स दिए जाते हैं जो आगे चलकर इनको काम आता है। आर्थिक जीवन में, व्यवहारिक जीवन में सफलता प्राप्त करने को ये स्किल्स आवश्यक हैं। लेकिन हर मानव ये चाहता है कि वो एक अनंत अक्षय संतुष्टि एवं प्रसन्नता, आनंद प्राप्त करें और वो तभी हो सकता है जब हम शिक्षा को विद्या में एनहांस कर दें। As a country, if we have to progress, we have to make sure that हमारा indigenous people, Canadian First Nations people भी प्रॉस्पर हों। हम भी इन लोगों के जैसे ही पंच तत्वों को, पृथ्वी, आपस, तेजो, वायु, आकाशात, ये सब प्रार्थना करते हुए, इन प्राकृतिक देवी देवताओं को प्रार्थना देते हुए ही हम आगे बढ़ते हैं। So there is a lot of similarity हमारे कल्चर में और उनके सिविलाइजेशन में। इसलिए हमारा ये विश्वास है कि we should educate our children in schools right from the very beginning. First, by ensuring that awareness हो। Secondly, indigenous places में जाके volunteer करना, उन लोगों के साथ काम करना, ये बहुत आवश्यक है। Hindu community is an integral part of the pluralistic multicultural Canadian fabric और हम सारे यही लक्ष्य से काम कर रहे हैं that we belong to a great nation and we all have to come together, bring our strengths. हमारे सारे शक्ति को इकट्ठा करके इस राष्ट्र के लिए हम क्या कर सकते हैं, सारे कम्युनिटीज के लिए क्या कर सकते हैं, हमें ये प्रयास में लगे रहना चाहिए।